So hello everyone, welcome again on your channel Alpha Trading. यहाँ पे हम फोर्थ पार्ट लेके आए हैं CANDLESTICK पैटर्न के ऊपर, जिस पे आज हम बात करेंगे कि आपको CANDLESTICK पैटर्न में सबसे ज़्यादा जो स्ट्रेटेजी है कौन सी ज़्यादा वर्क करती है, मतलब कौन सा इंडिकेटर आपको यूज़ करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। और भाई जिन लोगों को प्रोमो कोड वगैरह चाहिए थे तो ये इसी वीडियो के पीछे तक अवेलेबल था, मतलब संडे तक अवेलेबल था। तो सॉरी गाइस, जो लोग नहीं ले पाए प्रोमो कोड का फ़ायदा उनके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, लेकिन सून जब आएगा तो आपको फ्री में प्रोवाइड करवाएंगे। और अगर 50% चाहिए किसी को तो भाई नीचे लिंक पड़ा हुआ है Telegram का भी और quotex का भी, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और रही बात आगे की कि आपको कैसे ट्रेड करना है और कितना इन्वेस्टमेंट प्लान बनाना है, वो सब कुछ ऑलरेडी हमने वीडियो बनाई हुई है। तो आज सीखते हैं कि आपको CANDLESTICK पैटर्न पे सबसे ज़्यादा स्ट्रैटेजी कौन से यूज़ करना चाहिए और कौन सी स्ट्रैटेजी आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा और प्रॉफिट, मतलब जो एक ही चीज़ है वो दिलवाएगी। तो चलते हैं वीडियो के ऊपर। तो सबसे पहले बात करते हैं CANDLESTICK पैटर्न पे, ठीक है। CANDLESTICK पैटर्न सबसे ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग मार्केट आपका रहता है किस पे, एरिया ग्राफ पे। तो CANDLESTICK पैटर्न पे थोड़ा सही रहता है। तो CANDLESTICK पैटर्न पे अगर आपको सही में अगर कुछ चाहिए तो भाई मैं बोलूँगा आपको, पता है कौन सा यूज़ करो, यहाँ पे आपको करना चाहिए मूविंग एवरेज। सच्ची बात बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से। और मूविंग एवरेज को अगर आप 50 कर देते हो भाई और इसको ग्रीन कर दो, दैट्स इट, काफ़ी है, बहुत बढ़िया स्ट्रेटेजी बना सकते हो आप इसी के साथ। अब देखो ट्रेंड चला हुआ है एक, ठीक है, जैसे ही जिस ट्रेंड पे मार्केट आपको दिख रहा है, ट्रेंड पे सबसे पहले याद करना, ट्रेंड पे इस पे ट्रेड करना है। जहां पे ट्रेंड देखो, एक दिन में अगर आपने 4 ट्रेड लेनी है, सबसे बढ़िया आपको प्रॉफिट कराने का तरीका बताऊंगा यहाँ पे। अगर एक दिन में आपको 4 ट्रेड करनी है, ठीक है, हर एक ट्रेड का 5 मिनट सेलेक्ट रखो, ठीक है। 2 ट्रेड सुबह ले लो, 2 ट्रेड शाम को ले लो। पहले सबसे पहले चेक करो ट्रेंड, अगर इस तरीके का ट्रेंड है तो याद रखना जहां से क्रॉस आउट कर चुका है अच्छे से मार्केट, ठीक है, जहां से क्रॉस आउट कर चुका है जिस डायरेक्शन में 50 SMA को, ओके, जहां से क्रॉस आउट कर चुका है, जो हम यहाँ पे कह रहे थे कर चुका है, उसके बाद जिस डायरेक्शन पे आपको ट्रेड, मतलब जिस डायरेक्शन पे कट आउट किया हुआ मार्केट ने, जैसे यहाँ पे मार्केट इतना ऊपर था, यहाँ पे इसको 50 SMA की कैंडल, सॉरी जो लाइन है मूविंग एवरेज में, तो इंडिकेटर जो है यहाँ पे जब इसको क्रॉस करेगा तो उसके बाद आपको 5 मिनट सिलेक्ट करने कब है, तब करना है जब आपका मार्केट रीबैक ले कम से कम 2 या 3 कैंडल्स का और नियर अबाउट हाफ के अराउंड यहाँ पे इसका जो लेवल है, जैसे यहाँ पे देखो यहाँ से यहाँ का नियर बाई हाफ यहाँ हुआ, ओके, तो इसके अराउंड का हाफ पे ट्रेड लेना है उसी डायरेक्शन पे जिस डायरेक्शन पे कट आउट हुई है। अब यहाँ पे आते हैं, आप बोलोगे अब यहाँ पे स्टिल मार्केट डाउनवर्ड है यार, यहाँ पे कोई भी एक अच्छा सा मूवमेंट नहीं हुआ कि मार्केट एकदम से अपवर्ड गया। यहाँ से लोगे ऑलरेडी कम से कम तीन या चार मिनट, मे बी अगर एक या दो ट्रेड गलत जाए, किस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में, ओके, जो कि नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस यूज कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सभी स्ट्रेटेजीज में, याद रखना। सबसे पहले ट्रेंड, उसके बाद सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो ओके, देन यहाँ से फिर से कटआउट हो गया मार्केट, फिर से डाउनवर्ड एक्शन पे है। जैसे ही यहाँ पे एक अच्छा आपको पैटर्न मिला कि अपवर्ड एक्शन पे कटआउट हो चुका है, तो उसके बाद आपको स्टिल अपवर्ड एक्शन पे ट्रेड लेना है जब भी मार्केट पे रीबैक हो वहाँ से। इस पोजीशन को याद रख लो, इस ट्रिक को याद रख लो, फिर डिफरेंट करेंसीज पे शिफ्ट कर लो जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा दिख रहा है कि यहाँ पे ऐसा ही हो रहा है। जैसा हमने बताया कि 50 SMA को जहाँ पे कट आउट किया उसी डायरेक्शन पे ट्रेड लेना। तो लेते हैं भाई, otc market है अवेलेबल, लेकिन otc market में भी ट्राई करेंगे हम, ज़्यादा मिनट की ट्रेड नहीं लेंगे, सिर्फ दो मिनट पे जाएंगे हम। ओके, हम्म, अभी भी नहीं मिला हमें कुछ ऐसा कि हम वहाँ पे ट्रेड ले सकें इस तरीके की कोई। यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे मार्केट क्या है, यहाँ पे क्या अपवर्ड एक्शन पे मार्केट है। ओके, यहाँ पे नियर बाई हाफ के अराउंड पहुँच चुका है, तो मैं इसको दो मिनट अपवर्ड एक्शन पे पुट करूँगा यहाँ पे। ओके, यहाँ पे कम से कम तीन या चार मिनट या पाँच मिनट का ट्रेड लेना चाहिए हमको, लेकिन मैंने सिर्फ दो मिनट के अराउंड का ट्रेड लिया हुआ है। अब वेट करना है और हमको चेक करना है कि रिजल्ट कितना देता है। यहाँ पे देखो एक प्रॉपर ट्रेंड तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर मार्केट की मूवमेंट अपवर्ड एक्शन पे है, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पे ऑलरेडी पहुँच चुका है मार्केट, यहाँ पे सपोर्ट भी मिल रहा है थोड़ा सा, और उसी के बेसिस पे यहाँ पे ट्रेड हमने पुट कर दिया। अब देखना यह है कि जो लास्ट मिनट बचा हुआ हमारे पास ट्रेड का, उसमें होता क्या है। मे बी यहाँ पे लॉस भी हो सकता है, मे बी प्रॉफिट भी हो सकता है, कुछ भरोसा नहीं है मार्केट का, लेकिन हमको भरोसा करना चाहिए। अब otc market है एक तो, क्योंकि आपको ट्रेड हमेशा लाइव मार्केट पे रहना चाहिए मंडे टू फ्राइडे, और otc को जितना ज़्यादा इग्नोर कर सकते हो आप लोग भाई उतना ज़्यादा इग्नोर करो। सबसे बढ़िया स्ट्रैटेजी है ये प्रॉफिट अर्न करने की। तो अभी तो मार्केट हमारे ऑपोजिट ही वर्क कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा सा दिखा था मूवमेंट, लेकिन फिर से अगेन डाउनवर्ड एक्शन पे मूवमेंट। यहाँ पे आई थिंक ये लॉस हो सकता है, क्योंकि जहाँ तक के चांसेस दिख रहे हैं, ये जो कैंडल अकर हुई उसके बाद, चाहे ये otc हो या कहीं और पे हो, ये कैंडल आई थिंक यहाँ पे बहुत बुरे हाल करने वाली है। तो मैं यहाँ पे फिर से कम से कम थ्री हंड्रेड डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ अपवर्ड एक्शन पे, क्योंकि मुझे अभी भी भरोसा है कि मार्केट अपवर्ड एक्शन पे मूव करेगा। ओके, जस्ट वेट एंड वॉच क्या होता है यहाँ पे, देखते हैं। अभी भी दो मिनट का हमारे पास टाइम है। तो भाई जो भी देख रहे हैं इस वीडियो को अभी, भाई कृपया करके लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। शेयर सब्सक्राइब नहीं कर सकते लाइक कर दो। लाइक भी नहीं कर सकते यार, नीचे कमेंट बॉक्स में टॉपिक के सजेशन तो दे सकते हो आप इतना सा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, क्योंकि अभी CANDLESTICK के पार्ट ख़त्म हो चुके हैं। पांच पार्ट बोला था, लेकिन यहाँ पे आई थिंक इसी पार्ट के साथ हमें क्लोज करना पड़ेगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के टॉपिक सजेशन पे, और तब तक के लिए आपको सेफ रहना है सब लोगों से। और उससे पहले यहाँ पे देखो मार्केट काफ़ी ज़्यादा वो कर रहा है, फ्लक्चुएट कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि इस पोजीशन को क्रॉस आउट नहीं कर पाया अच्छे से मार्केट, लेकिन किया तो काफ़ी दूर तक, लेकिन फिर भी जो लास्ट जो मार्केट की क्लोज थी, ठीक है, एंट्री जो थी और क्लोज पॉइंट जो था वहाँ पे काफ़ी कम डिफरेंट सॉरी डिफरेंस जो है देखने को मिला। तो यहाँ पे अब ये डिसाइड करेगी ये कैंडल ये किस डायरेक्शन पे मूव करेगी, क्योंकि यहीं से उसका नेक्स्ट ट्रेंड स्टार्ट होगा। थर्टी थ्री सेकेंड्स में मार्केट किस डायरेक्शन पे मूव करेगा ये अभी आपको पता चल जाएगा। तो देखो ये होता है भाई, अब आप ओटीसी पे ट्रेड करोगे तो यही होगा। तो भाई everything happens when you stuck in the wrong way and wrong time. अभी डेढ़ बजे रात को कौन देखेगा यार ऐसी स्ट्रेटजी को, और सब बोलेंगे कि यार तुक्का फलाना ढिमकाना। नहीं भाई कुछ भी नहीं, अब हम लोग कुछ बता नहीं सकते किसी को, इसलिए हम फिर से ट्रेड लेंगे भाई। यहाँ से देखो, यहाँ से रीबैक हुआ है ऑलरेडी, किसी और करेंसी पे भी देखते हैं, कहीं पे अगर ऐसा ही फ्लक्चुएशन हुआ है तो ये ऑड है सारी की सारी। इन पे बाद N Z D J P Y पे यू एस डी पे जाते हैं, ओ टी सी पे, ठीक है। वीडियो काफ़ी लंबी हुई, देखो मैं ये नहीं करूँगा कि इनको ये, ये वाला पार्ट जहाँ पे लॉस किया उसको मैं रिमूव कर दूंगा अपनी वीडियो से, ना ऐसा हम करेंगे भी नहीं, ना ही होने वाला है हमारी लाइफ में कभी। तो यहाँ पे किसी और करेंसीज पे भी देखते हैं भाई, कहीं पे तो हमको मिल जाएगा। ये रहा, ओके, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे क्रॉस आउट हुआ है, लेकिन अभी भी मार्केट स्टिल अपवर्ड एक्शन पे मूव कर रहा है। क्रॉस आउट हुआ, प्रॉपर क्रॉस आउट नहीं हुआ, लेकिन N Z D U S D यहाँ पे हमको ट्रेड लेना है दो मिनट का, ओके।
अभी थोड़ा सा हम नीचे आने देंगे इसको, थोड़ा सा इतना नीचे आ गया ये, वहाँ से हम सीधा ट्रेड लेंगे अपवर्ड डायरेक्शन पे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छा कटआउट हो चुका है अपवर्ड डायरेक्शन पे और ये ट्रेंड यहाँ से चेंज हो रहा है। मैंने कहा है यहाँ तक तो मुझे मार्केट चाहिए ही चाहिए, उसके बाद ही एट हंड्रेड डॉलर्स की ट्रेड लूँगा मैं। और वहाँ से देखो मेरा लॉस है अभी फोर हंड्रेड डॉलर और एट हंड्रेड के साथ हमारा प्रॉफिट थोड़ा सा कम होगा तो नाइन हंड्रेड कर लेंगे इसको। यहाँ से ये कंफर्म है भाई, कंफर्म मैं बोल रहा हूँ, कंफर्म विनिंग यहाँ से हम लेके जाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, यहाँ से हमको कंफर्म विनिंग मिलेगी ही मिलेगी भाई, इतना याद रखना, इतना मैं एश्योरिटी दे रहा हूँ। अब दो ट्रेड लॉस हो गई उसके बाद भी ये, ये दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, उसके बाद भी इतना कंफर्म होके अगर बोल रहा हूँ तो भाई कुछ तो बात में दम होगा। ये लो, ओके, दो मिनट पुट कर दिया हूँ मैं, वो भी कितना नाइन हंड्रेड डॉलर्स पे अपवर्ड एक्शन, और काफ़ी सही जो मेरा यहाँ पे ट्रेडिंग का सोच थी वो। अभी देखना आप यहाँ पे जब ऑन हो जाएगा तो आप नीचे लाइक कर देना, इन दोनों के लिए भी लाइक कर देना यार, फोर हंड्रेड डॉलर्स कम अमाउंट नहीं होता जब लॉस करता है कोई तो। तो बस अब वेट करो, just one minute and twenty four three seconds. और वीडियो यहाँ पे भाई अराउंड अराउंड इलेवन मिनट या बारह सॉरी तेरह मिनट के अराउंड की तो वीडियो बन जाएगी यार डेफिनेटली। तो उसके लिए गाइस सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी। तो आई होप कि आप लोग समझे होंगे कि कुछ कारण की वजह से ही <clears throat> इतनी लंबी वीडियो बनी, क्योंकि ये दो यहाँ पे ये गलत करेंसीज पे सीधा हम पुट कर गए थे खुद को। तो जब सही करेंसी मिली तो वहाँ पे प्रॉफिट भी काफ़ी सही होने वाला है, एट हंड्रेड डॉलर्स के अराउंड प्रॉफिट स्टैंड कर जाएगा हमारा, या सेवन हंड्रेड डॉलर्स के अराउंड। तो फिर हमारा नहीं नाइन्टी टू रिटर्न है, तो भाई यहाँ पे हमारा प्रॉफिट एट हंड्रेड डॉलर्स के अराउंड अराउंड हो जाएगा। तो एट हंड्रेड में से फोर हंड्रेड आप निकाल दो और फोर हंड्रेड डॉलर्स का प्रॉफिट हमारे पास स्टैंड हो गया आज का। तो भाई इस तरीके से ट्रेड रहता है यहाँ पे भाई ना, याद रखना एक मेरी तरह ना मैं सबसे ज़्यादा गलती कर रहा हूँ यहाँ पे कि दो मिनट और एक मिनट की ट्रेड, और आपको कम से कम चार से छः मिनट की ट्रेड लेनी है। चार मिनट से तो ज़्यादा की ट्रेड लो, उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा आपको। जितना ज़्यादा आप चार मिनट से ट्रेड लोगे, अराउंड फोर टू नाइन मिनट, भाई मैं अश्योरिटी देता हूँ आप विन करोगे, वो भी बहुत अच्छे से। और यहाँ पे देखो कितना बढ़िया बिग विन मिला हमें, और यहाँ पे प्रॉफिट भी देख लो भाई फोर हंड्रेड ट्वेंटी एट डॉलर्स। तो ये रहता भाई पावर, ठीक है। तो जब आपको स्ट्रेटेजी चाहिए CANDLESTICK pattern पे, वो आपको मिल चुकी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सजेशन जो आप दोगे उस वीडियो के टॉपिक पे।
बात करते हुए। तो till then bye bye guys, see you and be aware and be safe.